नमस्कार पंडाम भोचपुरी बुलिटिन इहे बाग खबर में रावा लोगन के बहुत स्वागत बाह हम है नले निपांडे और सबसे पहला बात हुई बिहार के मुंगेर से आयल एको पड़ा खबर के जहांपर बेखॉफ अपराधी आरजडी प्रदेश महास्तेचीफ पं इमार देहलें घटना सफिया सराइक शेतर के हवाई अड़ा मैदान के पास के बाग जहांपर मॉर्निंग बॉक के दौरान आरजडी नेता के गोली मारल गयल है वोकी गंभीर हालत में अस्पताल में भठती करावल गयल है जहांपर उनकर इलाज होगा था साथी उखतरा से फिलाल बाहरे बतावत गयल बाड़ें बाइक चलावे वाले अपरादी के पहचान मिट्टू यादव आउरी नमन यादव की रूप में हो गयल वा इघटना के बास से आरजडी की जोन नेता बाटें या कारकरता बाटें खूब नाराज बाटें आरजडी के प्रवक्ता पाइजास एहमद हमला पर काफी जादा नाराज की जतावले आप बिहार में विपक्ष के आवाज दबावे के खोशिश हो दबा यी आरोप उनकर द्वारा लगावल गयल है पांच पड़े छो गजे घूरनेक ले घूर रहा था एक मोटर साइकल पर दो आदमी एक मिठू जायदव और एक और लड़का है मिठू पीछे बैठा हुआ था इसके पास सटा और गुली चलाया एक दो गुली थोड़ा हलका हलका लगा ही तो पैसर्टी बता तकता और ए था जायदा कि राजट के सचीव महा सचीव है कोई तंकज यादव उनको मॉनिंग वाक के दौरान एरपोर्ट के अंदर गोली मार दे गई है और गोली मारने वाले वेट्टी अपैक्षी पे है इस तरह का इंपरमिशन आया था थानादेच कासी मजार और ठानादेच शफ पिटल ले जा रहा है और गोली जो है उनके सीने में लगी है अभी हम डॉक्टर से और बाती आम लोगों से बात्चित हुआ है तो उनने बटाया है कि आउट ओफ देंगे हैं और हम लोग इसमें तब तीस कर रहे हैं लेकिन किस तरह का सासन है किस तरह का सुसासन है यहां प्रशासन प्रशासन पूरी तरह से पस्थ है और सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार के अंदर बैठे हुए लोग मलाई काटने में ब्यस्त है यह प्रतेक दिन घट रहा है बिहार में और इसके उपर में लगाम लगना चाहिए अधर्णिय मनी अपने मुख मंत्री जीसे मैं आपके चैनल के माधम से निवेदन करना चाह अधरी जो और बढ़े गई है